फ्रेंड्स, मेरे चैनल Anita natural beauty में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि spa cream kaise आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद। मेरे चैनल पे फ्रेंड्स आप लोगों की वजह से आज 400 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं, इसलिए आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद। मेरे चैनल पे इसी तरीके से अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं spa cream को आपको बनाना कैसे है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको एलोवेरा ले लेना है और एलोवेरा फ्रेंड्स फ्रेश होना चाहिए। और एलोवेरा जो आप लेते हैं अपन पतंजलि या बहुत और भी कंपनी के, वो आपको नहीं लेना है, आपको फ्रेश ही एलोवेरा जेल लेना है, तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। और अगर नहीं हो तो फिर आप मार्केट का ले सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स मैं बोलूँगी कि आप इसी को लीजिएगा। उसके बाद इसके आपको इस तरीके से इसके जो कांटे होते हैं साइड में, वो आपको इस तरीके से रिमूव कर देना है। रिमूव करना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है और इसके जेल भी निकालना बहुत ही आसान है। और इस तरीके से आपको इसको छील लेना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप भी रिमूव कर लेंगे। उसके बाद आपको इसे छोटे से छोटे छोटे इसमें कट लगा देने हैं। तो फ्रेंड्स ये आराम से निकल जाएगा। बस इस तरीके से आपको जो नाइफ़ होती है आप उसको उल्टा ले लीजिएगा या फिर स्पून भी ले सकते हैं आप। और बस इस तरीके से आप करेंगे तो ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया। और इसको आपको मिक्सी में डाल के एक स्मूथ सा इसका पेस्ट बना लेना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी आसानी से हमने निकाल लिया। तो आपको भी इसी तरीके से निकाल देना है और इसको मिक्सी में एक पेस्ट बना लेना है इसका। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं मैंने इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। उसके बाद आपको एक खाली खाली बाउल ले लेना है। फ्रेंड्स आप जैसे किसी भी होम रेमेडी रिलेटेड कुछ भी पैक बनाते हैं या हेयर पैक बनाते हैं तो आप या तो फाइबर या कांच के ही बाउल में बनाएं, उससे अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स इस आपको एलोवेरा जेल आप अपने हेयर के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, मैंने थ्री स्पून लिया है। फ्रेंड्स एलोवेरा जेल से आपके हेयर स्मूथ होते हैं और सिल्की शाइनी बनते हैं। और उसके बाद आपको ले लेना है इसमें दही। अब दो चम्मच दही ले लीजिएगा। फ्रेंड्स अगर दो मुँहे आपके बाल हैं या आपके हेयर में डैंड्रफ होते हैं तो उसको भी ये बहुत अच्छे से रिमूव कर देता है। उसके बाद आपको कैस्टर ऑयल लेना है, मैंने ये लिया है। फ्रेंड्स कैस्टर ऑयल भी आपको वन टेबल स्पून ले लेना है। ये फ्रेंड्स आपके हेयर को रीग्रोथ करता है, आपके हेयर में जो ड्राइनेस होती है उसको भी ख़त्म करता है और आपके हेयर को लॉन्ग करने में हेल्प करता है। अगर आपके हेयर ग्रोथ रुक गया है तो उसको भी ये प्रमोट करता है नए हेयर को और आपके हेयर को थिक और लॉन्ग बनाता है।
और आपके हेयर में जो मॉइस्चर होता है उसको लॉक करके रखता है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको बादाम ऑयल ले लेना है वन टेबल स्पून। ये भी फ्रेंड्स आपके हेयर के लिए। और फ्रेंड्स ये जो बादाम रोगन है इसको आप अपने फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं, मॉइस्चराइज़र की जगह पे भी नाइट में, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट इसके मिलेंगे। और फ्रेंड्स जितने भी इंग्रेडिएंट्स है उसको आपस में आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है स्पून की सहायता से। एक एक पेस्ट सा क्रीम जैसा इसको आपको बना लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स जब सब चीज़ आपके मिक्स हो जाए तो ईवीऑन की ये कैप्सूल है, ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाएगा। इसको आपको डाल देना है। उसके बाद सभी इंग्रेडिएंट्स को आपस में मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर आपके हेयर में ड्राइनेस होती है या फिर बहुत ज़्यादा आपके हेयर ड्राई रहते हैं या डैंड्रफ होते हैं, उनको भी ये रिमूव करेगा। और आपके अगर हेयर बहुत वाइट वाइट से होने लगे हैं तो उसको भी ये फिक्स करेगा और आपके हेयर को वाइट नहीं हो, वाइट से आपके हेयर को बचाता भी है। और दो मुँहे अगर आपके हेयर हैं तो उसको भी ये बहुत अच्छे से फिक्स करता है, दो मुँहे बाल से भी आपको छुटकारा दिला देगा। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और फ्रेंड्स इसको हफ्ते में आपको दो बार इसका एप्लीकेशन ज़रूर करना है। अगर आपको सिल्की स्मूथ शाइनी हेयर पसंद है तो इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आज की ये रेमेडी आप लोग को थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी होगी, पसंद आई होगी, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। और फ्रेंड्स जो मार्केट से महंगे महंगे क्रीम जो ले आते हैं spa cream, उससे बहुत ही अच्छा है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, इसलिए इसके कोई भी साइड इफेक्ट भी नहीं है।
तो इस रेमेडी को लगाने के बाद आप किसी भी माइल्ड शैम्पू से अपने हेड वॉश कर सकते हैं।
तो आप इसको ज़रूर अपने लिए ट्राई करिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद।